और ये एक नई वेव है इस्लामिस्ट की। ये जो नई वेव है इस्लामिस्ट की, ये आपके मुल्क के लिए बहुत खतरनाक है। और ये नई वेव जो है, ये नई बैटल लाइंस ड्रॉ कर रही है। और ये जो बैटल लाइंस हैं, ये जारी बात है, इसमें रियासत
हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए हैं आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। गाइस अगर आप इसी तरीके के वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, comment बॉक्स में अपने सुझाव शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं, फिर करते हैं वीडियो के बारे में आखिरी में बात।
इमरान खान साहब बात कर रहे हैं कि इस्लाम का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं पाकिस्तान के जो इस्लामिस्ट हैं। लेकिन ये जो इतना सेंसिटिव नैरेटिव अच्छा अच्छा इमरान साहब क्या करने लगे हैं? वो रहमत आलमीन scholarship इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, वो इंटरनेशनली वगैरह मैं बात करूँगा। अब उनको ये है कि मैं इलेक्शन ना हार जाऊँ, वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को हिट करना चाहते हैं, वो अपने इस्लामिस्ट तक पहुँचना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में जो वोटर है वो तो सारे का सारा कंजर्वेटिव वोटर बेस है, बहुत कम वोट बेस है जो एक प्रॉपर माइंडसेट से चलता है, बहुत कम वोट बेस है। नॉर्मली फॉर एग्जांपल पीएमएलएन का भी जो वोट वोट बैंक है वो सारा जो है वो कंजर्वेटिव वोट बेस है। और लेकिन ये एक अच्छी बात शुरू से रही है कि कभी भी पाकिस्तान में लोगों ने जो है वो शरीयत के लिए वोट नहीं दिया। जो भी सियासी जमात शरीयत को सपोर्ट करती है वो नहीं कहते नहीं हम नहीं, हम पीएमएलएन को सपोर्ट करते हैं, पीपल्स पार्टी को, पीटीआई को। लेकिन इन पॉलिटिकल लीडरशिप का काम ये है कि they have to show them the way. हमें होस्टेज नहीं बनना, हमें रियासत को चाहिए कि हमें इनसे होस्टेज बनने से बचाए। ये भी पाकिस्तानी हैं, ये भी हमारे लोग हैं, इनके साथ बहुत पहले डायलॉग हो जाना चाहिए था, चीजें समझ आ जानी चाहिए थी, लोगों को पता लग जाना चाहिए था क्या हो रहा है। अभी मुफ्ती मुनीब उठेगा क्योंकि उसके पास ओहदा नहीं है, मौलाना फजल रहमान पॉलिटिकली इनएक्टिव हुए हैं, टीएलपी ने सबको मेन स्ट्रीम कर लिया हुआ है। अब देखें कि ये हम किस तरफ जा रहे हैं और सारे का सारा पाकिस्तान होस्टेज बना हुआ है। हमने तो हमें तो ये बताया गया था कि मुल्क में कारोबार बंद नहीं होगा, जो मर्जी हो जाए कारोबार बंद नहीं होगा, लेकिन आज उन्होंने कारोबार बंद करवा दिया ना, आज बिजनेस और मार्केटें बंद करवा दी हैं, किसी हद तक वो कामयाब है, हर जगह पे तो नहीं बंद लेकिन किसी हद तक कामयाब है। So all what is needed कि हमें एक नेशनल अप्रोच चाहिए, एक नेशनल अप्रोच, वो अप्रोच जिससे सारे स्टेक होल्डर्स मिलके बैठ के बात करें। कुछ लोग पीछे बैठे रहते हैं और जो है वो गवर्नमेंट के अदारों से काम करवाते रहते हैं और खामोश रहते हैं। कुछ सियासतदान हैं बिल्कुल खामोश रहते हैं और मज़ा देख रहे होते हैं।
ये जब तक आप सारे लोग टेबल पे बैठ के बात नहीं करेंगे, जिस तरह नेशनल एक्शन प्लान बना था उस वक्त तो डिक्लेयर्ड था ना, उस वक्त भी मुझे याद है कि उस वक्त जमात इस्लामी के जो अमीर थे वो उनको किस तरह वो, क्योंकि उस वक्त हालात और थे, जमात इस्लामी के अमीर थे मुनव्वर साहब वफात पा गए हैं सिराजुल हक साहब से पहले, वो कहा करते थे कि अगर कोई पाकिस्तानी फौजी जो है वो टीटीपी के लोगों से लड़ेगा तो मैं वो जो टीटीपी वाला वो शहीद है। तो वो कह रहे थे कि ये तो वो तो पाकिस्तानी फौजियों को भी शहीद नहीं कहते थे, और वो तो अमेरिका के तो चलो ठीक है, वो तो एक और मसला ही और था ना। सो ये जो इस्लामिस्ट हैं ये आपके बहुत अंदर आ चुके हैं और ये एक नई वेव है इस्लामिस्ट की। ये जो नई वेव है इस्लामिस्ट की, ये आपके मुल्क के लिए बहुत खतरनाक है और ये नई वेव जो है ये नई बैटल लाइंस ड्रॉ कर रही है। और ये जो बैटल लाइंस हैं ये जारी बात है इसमें रियासत के अदारे भी जो है वो भी इससे अफेक्ट होंगे, रियासत की जो है मशीनरी भी अफेक्ट होगी, पॉलिटिकल पार्टीज भी अफेक्ट होंगे, जनरल पब्लिक भी अफेक्ट होगी, लेकिन सारे के सारे बैठ के मजा ले रहे हैं। कसूर इमरान खान साहब का है because he is the leader, he is the prime minister, he is supposed to invite everyone and talk to them. This is purely a national security issue है ये। आपने दुनिया के साथ आइसोलेशन तो नहीं करनी, लेकिन आपने अपने लोगों को तो बताना है कि आपका मौकफ क्या है। अब हर सियासी जमात डर रही है कि अगर हमने टीएलपी के खिलाफ बात की तो हम अपना वोट बैंक ना लूज कर जाए, तो मुल्क को फिर इन्होंने क्या चलाना है, हर बंदे ने फिर हम इसी तरह होस्टेज बने रहेंगे और हम इसी तरह जो है वो इन इन एलिमेंट्स के आगे जो है वो झुके रहेंगे। और जिसका जो टीएलपी जो है वो तो आपस में उनका एक चल रहा था कि कभी टीएलपी जो है वो गवर्नमेंट के लोगों को या पुलिस को किडनैप कर लेती है और गवर्नमेंट उसको छुड़ाने में कामयाब हो जाती है, और ऐसे लग रहा है जैसे हम पता नहीं कोई कौन सी दुनिया में रहते हैं कि जहाँ पे रियासत के जो लोग हैं उनको कोई ग्रुप अगवा करके अपनी मस्जिद में ले जाता है। मतलब ये बड़े अजीब से मनाजर है इस वक्त पाकिस्तान के। <clears throat> पाकिस्तान की जो रियासत है इस्लामिस्ट के आगे इतनी कमजोर होगी, और हमने जो इस्लामिस्ट डिस्कोर्स इस वक्त बना दिया हुआ है कि अगर आप इस्लामिस्ट को हाथ लगाएं या वो अगर कानून तोड़ दे तो उनको कोई पूछ नहीं सकता। आ, ये एक बड़ा बहुत बड़ा एक नेशनल हमें अलमिया या कौमी अलमिया है, और इसको अगर रियासत के तमाम सतूनों ने मिल के इस पर काम ना किया तो आइंदा आने वाले दिनों में हमारा दुनिया में मजाक ही उड़ेगा। हुआ क्या है? हुआ यह है कि मुफ्ती मुनीब साहब है जो रुयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन रहे हैं काफ़ी देर, उनको इमरान खान की गवर्नमेंट ने रिमूव किया।
उन्होंने कल ये रात को ये कहा अपने लोगों के साथ मिलके जी के क्योंकि कल जो मस्जिद रहमत आलमीन है जहाँ पे टीएलपी के लोग बैठे हुए हैं, वहाँ पे कल एक ऑपरेशन हुआ है और गवर्नमेंट ने जी मार दिया है टीएलपी के लोगों को। गवर्नमेंट का कहना यह है कि जी हमारे लोगों को टीएलपी के लोग उठा के ले गए और थाने पे हमला किया, वहाँ पे रेंजर्स थी और हमने वहाँ पे रेस्क्यू किया अपने लोगों को। और लिस्ट भी आई है लोगों की जिनको अगवा किया गया, उनकी तस्वीरें भी चल रही हैं डीएसपी की, पुलिस ऑफिसर्स की और उसकी।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। आपने देखा पाकिस्तान में जो हंगामा मचा हुआ है, अब वो हंगामा मतलब पाकिस्तान की गवर्नमेंट से तो डेफिनेटली हैंडल नहीं हो रहा है। और पाकिस्तान में जिस तरीके से लोग बाहर निकल निकल कर पाकिस्तान की प्रॉपर्टी जला रहे हैं, पाकिस्तान की पुलिस को मार रहे हैं, पाकिस्तान की फ़ौज को मार रहे हैं, तो इससे तो ये लगता है कि इमरान खान की गवर्नमेंट पर ख़तरा है और पाकिस्तान में बहुत जल्दी मार्शल लॉ आ सकता है, क्योंकि पाकिस्तान की गवर्नमेंट से बिल्कुल भी मैनेज नहीं हो रहे हैं ये आप समझ सकते हो। पाकिस्तान की हालात इतने ख़राब हैं कि पाकिस्तान में मतलब जो क्या बोलते हैं, पाकिस्तान के फ़ौज के बंदे तक वीडियो डाल डाल कर बोल रहे हैं कि हम मतलब जो प्रोटेस्टर हैं, जो तहरीक लब्बैक हैं, उसके कारकुन को नहीं मारेंगे, उसके कार्यकर्ता को नहीं मारेंगे और उसके खिलाफ नहीं खड़े होंगे, उसके साथ ही खड़े होंगे। इस तरीके के हालात पाकिस्तान में बन चुके हैं। तो आप समझ सकते हो सिचुएशन क्या है। गाइज़ आपको बता दूं पाकिस्तान में जो हालात हैं, जो कमर चीमा एक्सप्लेन कर रहा है, कमर चीमा आज बड़ा लिबल, लिबरल बन, बनता फिर रहा है। आप देख रहे हो ये है बड़ा उदारवादी शो कर रहा है अपने आप को, बाकी है ऐसा नहीं। कमर चीमा के अगर आप पुराने वीडियो देखेंगे, पुरानी चीज़ें देखेंगे तो कमर चीमा भी इन्हीं इन्हीं चीज़ों का सपोर्ट करता था। लेकिन आज बड़ा ये एक्सपर्ट बना फिर रहा है, ऐसा होशियार दिख रहा है कि जैसे इस्लामिस्ट, मतलब इस्लामिस्ट, पाकिस्तान में इस्लामिस्ट पर कंट्रोल करना, इस तरीके के वर्ड कमर चीमा से सुनना डेफिनेटली बड़ा शॉकिंग है। क्योंकि ये तो बड़े मतलब जब इंडियन मीडिया पे आते हैं थे और अभी भी आते हैं कभी-कभी, तो ये बड़े मतलब बैक करते थे इन लोगों को, हाफिज़ सईद जैसे लोगों को, ऐसे लोगों को ये बैक करते थे। आजकल ये बड़े लिबरल बनने फिर रहे हैं, लेकिन इनकी शकल पर लिखा है कि ये झूठ बोल रहे हैं और ये भी वही है, इनका भी डायलॉग वही है, गुस्ताखे रसूल की एक ही सज़ा, सर तन से जुदा, ये वही वाली गैंग है। <coughs> तो गाइज़ अब पाकिस्तान में हालात ऐसे हो चुके हैं, पाकिस्तान की गवर्नमेंट करे तो करे क्या। मुझे ऐसा लगता है पाकिस्तान में बहुत जल्दी मार्शल लॉ लग जाएगा। इमरान खान बिल्कुल भी मैनेज नहीं कर पा रहे हैं ये सिचुएशन, और पा-, पाकिस्तान की आर्मी भी चाहती कि इमरान खान का, का टाइम हो गया है, तो अब पाकिस्तान में शायद कुछ बड़े चेंजेस आने वाले हैं और पाकिस्तान की आर्मी आएगी और उनके सामने झुकेगी जो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जिससे लास्ट टाइम हुआ था फैज़ाबाद धरना, जो साद रिजवी के बाप ने किया था, उसका नाम था खादिम रिजवी, जिनकी अब डेथ हो चुकी है।
उसके बाद मतलब जो हेड ओवर हैंड ओवर हुआ, जो पूरा इनका तहरीक लब्बैक पार्टी इसके हाथ में, तो शायद उसको मैनेज कर लेगी। यही तरीका दिख रहा है, पाकिस्तान की फ़ौज आएगी और फ़ौज कुछ नया करके इनको कैसे तैसे हैंडल कर लेगी। और रही बात फ्रांस की, अगर फ्रांस को नहीं भगाते तो ये धरना तो ये चलता रहेगा। और मुझे लगता नहीं है पाकिस्तान फ्रांस को निकाल कर रिस्क लेगा, क्योंकि फ्रांस जाएगा तो पाकिस्तान की पूरी यूरोपियन यूनियन के साथ जो व्यापार होता है पूरा ठप हो जाएगा, पाकिस्तान बहुत आइसोलेट हो जाएगा दुनिया में। और वैसे भी ये एक मतलब भूत बंगला टाइप की कंट्री है, यहाँ कोई आता नहीं है, ऊपर से और भी कोई नहीं आएगा तो इनकी और भी हालत ख़राब हो जाएगी। तो गाइज़ ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।